हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बिनय और आप लोग देख रहे हो BinayTech. तो मैं आज आप लोग को बताने जा रहा हूँ havells का गुड न्यूज़ के बारे में रिगार्डिंग dividend और Q3 result. तो क्या है Q3 result और कितना dividend आप लोग को मिलने वाला है, मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो रिसेंटली havells ने अनाउंस किया है Q3 result और dividend. तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो havells की तरफ से ये नोटिफिकेशन निकाला गया था ऑन ट्वेंटी थर्ड जनवरी 2024 को, ठीक है। और इसमें जो है आप लोग देख सकते हो consolidated financial result for the third quarter and nine months ended thirty first December 2023 तक का यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल जाएगा रिजल्ट और डिक्लेरेशन ऑफ interim dividend, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो नीचे डिक्लेरेशन ऑफ interim dividend और यहाँ पे जो dividend आप लोग को मिलने वाला है पर शेयर के हिसाब से वो थ्री रुपीज़ मिलने वाला है। अगर आपके पास एक शेयर है तो आप लोग को थ्री रुपीज़ आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। That is at the rate three hundred percent on the equity share capital of the company. और इसका जो Record डेट है वो है फर्स्ट फरवरी 2024 को Record डेट रखा गया है, ठीक है। तो Record डेट से पहले अगर आपके डीमैट अकाउंट में ये शेयर है havells का तो आप लोग को ये तीन रुपये जो है मिल जाएगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो dividend है वो क्रेडिट होने वाला है ऑन और बिफोर ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी 2024 को आपके बैंक अकाउंट में ये क्रेडिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था dividend के बारे में। तो अभी मैं बताने जा रहा हूँ havells का Q3 result के बारे में। तो चलिए जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये रहा Q3 result और यहाँ पे जो कैलकुलेशन हुआ है वो क्रोर्स में कैलकुलेशन हुआ है और quarter ended, nine months ended, year ended. Total income जो है पिछले क्वार्टर से इंक्रीमेंट हुआ है जो कि जो कि four thousand four hundred sixty nine crore यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल रहा है। अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी यहाँ पे जंप देखने को मिल रहा है। और एक्सपेंसेस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पिछले क्वार्टर से बढ़ा है थोड़ा एक्सपेंसेस और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी यहाँ पे एक्सपेंसेस बढ़ा है थोड़ा। और प्रॉफिट बिफोर टैक्स आप लोग देख सकते हो 390.73 प्रॉफिट पिछले क्वार्टर से ये भी इंक्रीमेंट हुआ है। और टोटल टैक्स एक्सपेंसेस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे भी थोड़ा बहुत इंक्रीमेंट हुआ है। और प्रॉफिट फॉर द पीरियड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे भी आप लोग को इंक्रीमेंट हुआ है, that is two eighty seven point nine one crore पिछले क्वार्टर से और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ है। अर्निंग पर शेयर जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पिछले क्वार्टर से इंक्रीमेंट हुआ है, इस क्वार्टर में जो है 4.95 है और पिछले क्वार्टर में 3.97 और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 4.53, ठीक है। ये था Q3 result के बारे में havells का। तो अगर आपके लिए वीडियो यूजफुल रहा please to like share comment and subscribe to my channel BinayTech. Thank you.